नमस्कार भक्तों, जय महाकाली। भक्तों, आज मैं आपके लिए यह जो आसान टोटका लेकर आया हूँ भक्तों, इस vashikaran उपाय से आप अपने पति या अपनी पत्नी को अपने वश में कर सकते हैं भक्तों। अगर आपकी पत्नी आपसे नाराज़ हो चुकी है, अगर आपका पति आपसे बात नहीं करता है भक्तों, आपको लगता है कि वो किसी और के साथ बात बात करता है लेकिन आपके साथ अच्छे से बात नहीं करता, तो भक्तों आपको ये जो टोटका है, ये जो उपाय मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ भक्तों, इस उपाय को आप एक बार सिद्ध कर दीजिए अपने पति या पत्नी पर। उसके बाद भक्तों आपका पति या आपकी पत्नी पूरी ज़िंदगी भर के लिए आपके वश में हो जाएगी, आपका कहना मानेगी और आपके अलावा या आपके अलावा किसी को देखेगा भी नहीं या किसी को देखेगी भी नहीं। तो भक्तों ये कार्य बहुत शक्तिशाली उपाय है, बहुत ही ध्यानपूर्वक से इस उपाय को समझिए और इस उपाय को देखिए, क्योंकि भक्तों काफ़ी लोग उपाय को अच्छे से नहीं समझते, उसके बाद कार्य समझने में दिक्कत कर देते हैं। तो भक्तों इस चीज़ का आपने बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना है कि उपाय आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आए, तभी उसके बाद आप कार्य को सिद्ध कर सके भक्तों। तो भक्तों आपको ये उपाय करने के लिए ऐसा कोई दिन नहीं है कि किसी भी दिन कर सकते हैं आप इस उपाय को, किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं अपने पति पत्नी पर, ठीक है भक्तों। लेकिन ये उपाय जब ही काम करेगा जब सामने वाला इंसान आपकी पत्नी है या आपका पति है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें भक्तों, ठीक है। आपको क्या करना है भक्तों, एक काले रंग का धागा लेना है आपने, काले रंग का धागा लेना है, उसमें आपने सात बार गांठ बांधनी है, ठीक है भक्तों, सात गांठ बांधनी है। अब आप देख लीजिए ये जो काले रंग का धागा है भक्तों, सवा मीटर का ये धागा आपने लेना है, सवा मीटर का धागा आपने लेना है। उसके बाद मैं आपको जो बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे वैसे देखिएगा, ठीक है भक्तों। सात गांठ बांधनी है आपको पहले यहाँ पर शुरू में, ठीक है भक्तों। उसके बाद भक्तों थोड़ी सी आगे गांठ और बांध देनी है। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है आपने कि बिल्कुल साथ ही गांठ बांधनी है आपने इस धागे में। दो हो चुकी है भक्तों। तो अभी देख लेते हैं भक्तों कितना हो गया, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और अभी ये छः, ठीक है भक्तों। अब इसके बीच में गांठ और बांध देते हैं अपने, ताकि पूरे की पूरी जैसे मैंने बताया आपको बिल्कुल सात गांठ हो जाए। तो ठीक है भक्तों, ये सात गांठ होने के बाद अब आपने इस काले धागे को अपने हाथ में लेकर, इस तरह से अपने हाथ में लेकर अपने पत्नी या अपने पति की तस्वीर को सामने रखकर, जो मैं अब आपको ये जो मंत्र बता रहा हूँ ना भक्तों, अब इस मंत्र को आपको गौर से सुनना है, क्योंकि भक्तों इस मंत्र का जाप जो है आपने पूरा का पूरा इक्यानवे बार बोलना है, नब्बे के बाद एक और, ठीक है भक्तों। अब काफ़ियों को नहीं समझ आया होगा तो मैं बता देता हूँ, नाइन्टी वन या इक्यानवे या नब्बे पे एक और। तो मंत्र आपको सुन लीजिए, या नींबू मंज, या नींबू मंज, या नींबू मंज। तो मंत्र आपने इस तरह बोलना है, या नींबू मंज, ठीक है भक्तों। इस मंत्र का जाप आपने इक्यानवे बार करना है, नब्बे के बाद एक और, ठीक है भक्तों। तो इस मंत्र का जाप आप इक्यानवे बार करके इस काले धागे को आप सिद्ध करके इसके बाद अपने पति या अपने पत्नी के गले में इस धागे को पहना दीजिए भक्तों। अपने पति या अपने पत्नी के जो गले में इस धागे को पहना दीजिए। इसके बाद भक्तों आपका जो पति है आपसे बात नहीं करता था या आपकी पत्नी लगता है आपको किसी और के चक्कर में है बाहर, तो भक्तों इस धागे को पहनाने के बाद आपका पति आपकी पत्नी आपसे अच्छे से बात करने लग जाएगी, आपकी अलावा किसी और से बात भी नहीं करेंगे भक्तों। जैसा कि आप उनको कहेंगे बिल्कुल वैसा वैसा ही करेंगे और आपकी कही हुई हर बात मानेंगे भक्तों। वो इंसान आपका पति आपकी पत्नी पूरी ज़िंदगी भर के लिए आपसे अनमोल व्यवहार करेंगे, अच्छे से व्यवहार करेंगे, आपका ही कहना मानेंगे, आपके साथ ही पूरी ज़िंदगी बताएंगे। अगर आपको लग रहा था कि बाहर किसी से बात करते हैं या करती हैं तो भक्तों वो सब भी बंद हो जाएगा इस टोटके के बाद। तो भक्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये जो टोटका अच्छे से समझ आया होगा। अगर टोटका समझने में कोई दिक्कत हुई हो तो भक्तों वीडियो को एक बार फिर से शुरू कर लीजिए, अच्छे से समझिए कार्य को, उसके बाद आप ये सिद्ध कीजिए विधि को। तो भक्तों जय माँ काली।